अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ रिहान और आप देख रहे हैं funtroop kitchen vlog. आज बनने जा रहा है sabudana drink. ये पीने में बहुत टेस्ट होता है एंड गर्मियों में तो ये आपका मन एकदम शांत कर देगा। एंड इसमें जो साबुदाना सीड डल रहे हैं वो आपके मूड के लिए भी अच्छा होता है एंड वो आपके मन को बिल्कुल फ्रेश कर देता है। एंड ये जो sabudana है ये आपके हार्ट के लिए भी बहुत अच्छा होता है। तो यहाँ पे हमने 100 ग्राम sabudana ले लिया है, उसमें हमने पानी डाल दिया थोड़ा सा। फिर यहाँ पे हमने साबुदाना सीड ले लिया डेढ़ चम्मच, फिर उसमें भी पानी डाल दिया है। अब हम इसे चम्मच की मदद से थोड़ा हिला लेंगे। एंड मैं फिर से बता दूँ, इनके अंदर बहुत मिनरल्स होते हैं एंड ये हाई प्रेशर और ब्लड प्रेशर के लिए भी बहुत अच्छा होता है। तो हमें चम्मच की मदद से साबुदाना को हिलाना है, then इसे ढक के रख देना पाँच मिनट के लिए। एंड पाँच मिनट बाद आप देखेंगे कि आपके साबुदाना सीड कुछ ऐसे फूल चुके हैं, जैसे कि आप देख ही सकते हैं। तो अब हम इसका दूध तैयार करेंगे। तो यहाँ पर हमने 500 सौ एम एल दूध ले लिया है। अब हम इसमें हाफ कप चीनी डाल देंगे, यानी कि चार बड़े चम्मच चीनी। तो अब हम इसे अच्छे से मिला लेंगे लेडल की मदद से एंड इसे लो मीडियम पे ही पकाना है। तो यहाँ पर हमने थोड़ा सा दूध ऐसे बॉल में निकाल लिया था। अब हम इसमें दो चम्मच कस्टर्ड मिल्क पाउडर डाल देंगे। तो यहाँ पर हमने स्ट्रॉबेरी फ्लेवर लिया, आप कोई से फ्लेवर ले सकते हैं जैसे कि वनीला एंड बटर स्कॉच। तो यहाँ पर मैं स्ट्रॉबेरी ज़्यादा अच्छा लगता है इसलिए हमने स्ट्रॉबेरी ले लिया है। तो अब हम इसे अच्छे से मिला लेंगे जैसे कि आप देख ही सकते हैं। एंड इसे मिलाने के बाद हमारा जो दूध है उसमें डाल देंगे इसे एंड इसे अच्छे से मिलाना है एंड इसे फ्लेम से हटा देना है एंड इतने अच्छे से मिलाना है ताकि इस, इसके अंदर जो है ना कोई लम्स ना रहे। तो देखिए लेडल की मदद से अच्छे से हिलाते रहिएगा। Then इसे पंखे के नीचे आधे घंटे तक, then fridge में आधे घंटे तक रख देना है। तो यहाँ पर हमने एक बर्तन ले लिया, उसमें हम दो कप पानी डालेंगे एंड इसमें जेलेटिन क्रिस्टल दे देंगे। तो यहाँ पर हमने ऑरेंज फ्लेवर ले लिया है, तो दो चम्मच इसमें जेली क्रिस्टल डाल देंगे एंड इसे अच्छे से मिलाएंगे ताकि ये जो क्रिस्टल है ये पानी के साथ अच्छे से मिल जाए एंड ये जेली जो है वो बहुत अच्छा बने। तो अभी देखिए इसके अंदर हमें एक उबाल लाना है, तो मीडियम फ्लेम में इसे ऐसे ही पकाते रहिएगा एंड चम्मच की मदद से इसे अच्छे से हिलाते रहिएगा ताकि इसके क्रिस्टल एकदम पानी के साथ डिज़ोल्व हो जाए। तो देखिए इसके अंदर एक उबाल आ गया है। अब हम इसे किसी कंटेनर, बर्तन, बॉक्स किसी में भी आप रख सकते हैं। तो यहाँ पे हमने एक ग्लास का कंटेनर ले लिया है। अब हम उसे इसमें डाल देंगे हमारी जो जेलीटन है एंड इसे पंखे के नीचे आधे घंटे तक, then fridge में रख दीजिएगा, ये एकदम जेली बन जाएगा। तो फ्रिज में आप इसे आधे या चालीस मिनट तक रख दीजिएगा, ये जेली बन जाएगा। तो यहाँ पे हमने ऑरेंज फ्लेवर तो बना लिया, अब हम एक और फ्लेवर बनाएंगे स्ट्रॉबेरी। तो यहाँ पे हमने फिर से दो कप पानी ले लिया है एंड इसमें दो चम्मच जेली क्रिस्टल डाल दिए। अब अब इसे ऐसे ही अच्छे से मिला लेंगे एंड इसके जो क्रिस्टल्स हैं वो पानी के साथ अच्छे से डिज़ोल्व कर लेंगे।
तो इसे भी मीडियम फ्लेम में ऐसे ही अच्छे से उबालना है।
चम्मच से मिलाना है एंड इसे।
जैसे कि आप देख सकते हैं इसके अंदर एक ही उबाल लाना है। देन इसे ऐसी कंटेनर में निकाल लेना है एंड इसे भी पंखे के नीचे आधे घंटे तक रखिएगा। देन फ्रिज में रख दीजिएगा चालीस मिनट तक। इस ये भी एकदम जेली बन जाएगा। तब हम इसी बर्तन में जो हमने sabudana तैयार किया था वो इसमें डाल लेंगे। एंड मैं एक और बात बता दूँ कि हमने इसमें पानी इसलिए डाला था ताकि हमारे sabudana है ये जल्दी से पक जाए एंड अच्छे से बन जाए। तो देखिए कितने बढ़िया से ये पक रहे हैं एंड साबुत पानी डालने से ये जल्दी से नरम भी हो जाता है एंड खाने में ये टेस्टी भी लगता है। तो देखिए तैयार हो गए हैं। अब हम इसे ठंडा होने के लिए रख देंगे। तो यहाँ पे हमारे जेली भी रेडी हो गए हैं, जैसे कि आप देख ही सकते हैं। एंड इसके जो बॉक्स में इंस्ट्रक्शन लिखे हुए होते हैं, आप उसे देख के भी जेली बना सकते हैं। एंड हमने यहाँ पे दो फ्लेवर बनाए, आप इससे ज़्यादा या कम भी बना सकते हैं। तो अब हमने दो फ्लेवर बनाए, स्ट्रॉबेरी एंड ऑरेंज। तो यहाँ पे हमने कस्टर्ड पाउडर स्ट्रॉबेरी लिया था, तो हमने स्ट्रॉबेरी जेली बनाया एंड ऑरेंज भी था तो हमने ऑरेंज भी बना लिया था। तो हमने इसको आपको काट के दिखा दी, देख लेना कितना अच्छा जेली बना है। तो आप भी ऐसी इंस्ट्रक्शन पढ़ के इसे बना लीजिएगा। एंड देखिए जेली कितना बढ़िया हुआ है, देख सकते हैं कितना बढ़िया हुआ है जेली। तो अब हमारा सब कुछ रेडी हो गया है। तो अब हमने जो कस्टर्ड बनाया था वो हम इसमें डाल देंगे एक बड़े से बाउल में। देन हमने जो sabudana तैयार किया था वो हम इसमें डाल देंगे एंड इसे इतना अच्छे से मिलाएंगे क्योंकि sabudana चिपक जाता है, तो कस्टर्ड के साथ इतना अच्छे से मिलाएंगे ताकि जो sabudana एकदम दाना दाना हो जाए एंड ये अलग अलग हो जाए। अब हमने जो साबुदाना सीड भिगो के रख दिए थे वो भी हम इसमें डाल देंगे एंड इसे अच्छे से मिला लेंगे। देन हमने जो जेली तैयार किया था वो भी हम इसमें डाल देंगे। तो मैं बता दूं फिर से कि sabudana seed and sabudana seeds आपके हाई प्रेशर, ब्लड प्रेशर के लिए बहुत अच्छा होता है एंड इससे कैंसर भी नहीं होता है। एंड जो sabudana सीड होते हैं वो आपके मूड को बहुत अच्छा कर देता है। तो ये गर्मियों के लिए बिल्कुल बेस्ट ड्रिंक है एंड ये बहुत हेल्दी भी होता है, तो आप इसे पी सकते हैं गर्मियों में। तो अब हम इसे ग्लास में निकाल लेंगे। तो आप अच्छे से इसे मिला लीजिएगा, देन ग्लास में निकाल लीजिएगा। तो अब हमें इन्हें ग्लास में निकाल लेते हैं। आपने हमारे वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑल पर कर दीजिए क्योंकि हमारी नई नई वीडियो रोज़ आती रहती हैं। तो अब हम इसके ऊपर थोड़े से ड्राई फ्रूट्स डालेंगे। तो यहाँ पर हमने पिस्ता और काजू काट के रख देते हैं। अब हम इसके ऊपर थोड़ा थोड़ा करके पिस्ता एंड थोड़ा थोड़ा करके काजू डालेंगे। तो यहाँ पर देखिए हमने पिस्ता डाल दिया है, अब हम काजू डाल देंगे। तो यहाँ पर हमने चॉप करके रख देते हैं इन्हें एंड आपका sabudana drink रेडी हो गया है। तो आप इसे गर्मियों में पी के देख सकते हैं, मैं भी पी के देखता हूँ। तो पीना बहुत अच्छा बना। वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलता है आपको इस नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye. Like this video and subscribe our channel.